झारखंड की hemant soren सरकार ने पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के लिए 27% आरक्षण देने की कवायद शुरू कर दी है। सीएम hemant soren ने बीते 5 सितंबर को झारखंड विधानसभा के विशेष सत्र में अपने भाषण के दौरान कहा था कि सरकार जल्द ही अपना ये वादा पूरा करेगी। झारखंड में मौजूदा सत्ताधारी गठबंधन में तीन पार्टियां झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राजद शामिल हैं। इन तीनों दलों ने वर्ष 2019 के विधानसभा चुनाव के दौरान अपने अपने घोषणा पत्रों में ओबीसी के लिए 27% आरक्षण का वादा किया था। अब इस घोषणा को धरातल पर उतारने के लिए सरकार के निर्देश पर तीन सदस्यीय कमेटी गठित करने की तैयारी चल रही है। कार्मिक विभाग ने इससे संबंधित प्रस्ताव का ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। फाइल पर सीएम hemant soren की स्वीकृति मिलते ही प्रस्तावित कमेटी को नोटिफाई कर दिया जाएगा। बता दें कि फिलहाल झारखंड में ओबीसी को 14% आरक्षण मिलता है, जबकि अनुसूचित जनजाति के लिए 26% और अनुसूचित जाति के लिए 10% आरक्षण की व्यवस्था है। झारखंड विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान आजसू पार्टी के सुदेश महतो के गैर सरकारी संकल्प पर संसदीय कार्य मंत्री ने कहा था कि सरकार आरक्षण का प्रतिशत बढ़ाने पर विचार कर रही है। इसके तहत आरक्षण की सीमा को 50% से बढ़ाकर 73% करने के प्रस्ताव पर विचार चल रहा है। झारखंड में कुल आरक्षण 50% से अधिक हो जाने की स्थिति में इस फैसले को कोर्ट में चुनौती दी जा सकती है। सरकार में इस बात पर भी विचार विमर्श चल रहा है कि इसके लिए क्या वैधानिक विकल्प हो सकते हैं। जिस तीन सदस्यीय कमेटी का गठन किए जाने वाला है उसे यह टास्क सौंपा जा सकता है।